आज कल बहुत सरे लोगों को जब हम डाइप पैटर्न के बारे में बताते हैं तो लोग कहते हैं हम बहुत हेल्जी खाना खार है मॉर्निंग में हम मैधा की ब्रेट नहीं खाकर ब्राउं ब्रेट खारे देखे आप सबको मैं बता दू मैदा की चीज़ें बॉडी के अंदर जाके ग्ल्यू फॉर्म करती है जो आतों में चिपक जाती है और आतों में चिपक नहीं गारण आपको सीवियर गॉंस्टिवेशन की प्रॉब्लम फ्यूचर में हो सकती है अब बात है ब्राउन ब्रेड की तो एक इंफॉर्मिशन में आपको शेयर करता हूँ कि ब्राउन ब्रेड जिसको आप समझते हैं कि आटे का ब्रेड है लेकिन उसमें 80% मैदा है और सब 20% आटा है जिसको आटे का ब्रेड बोल कर बेचा जाता है तो अगर आप ऐसी गलती कर रहे हैं कि ब्राउन ब्रेड खा अगर आपको लगते है कि आप हिल्दी नाश्ता ले रहे हैं तो आप प्लीज उसको बंद कर दें इमिडियेट अदरवाइस फ्यूचर में सीबियर कॉंस्टिपेशन की प्राब्लम आपको हो सकती है थाली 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 थास्टिपेशन की तो आपको हूचर में सेथी प्राब्लम आपको में सीबियर कॉंस्टा अटा है